अब बोपाल में अर्शद बाई के साथ सलाम अलेकुम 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 अल्लागा शुकर अब अर्शद बाई अब बोपाल में अपन कहा आ गए बाई अशोगा गार्ण शाषिप कराउंड भी यह तो तक्रीवन दो तीन सालों कर रहा है और यह साल कितने बख्रे पाले भाई अभी साल तो जादा नहीं है यही है जो घुझे है मतलब भी आट एक बख्रे माशाला तो कोन से बख्रे से स्टाडिंग करेंगे भाई पहले इ बिल्कुल मालवा वाले लेकर आया है आपने पर्थिस कहां से किया था भाई यह मैंने चार महीं ने पहले ओलनाई नहीं लिया था यूटूब से दे कोटा से मंगवाया था जी ठीके तो सबस्वर कोटा का ही होगा कोटा में आज काले से कान आने लगे कि अपन आइडेंट इसका वेड होगा पचपन से साइट सम्तिक बहुत भरा हुआ जानवर है क्योंकि दात कितने लगा लिए दात भाई इसने देख लीजिए आप दो तात तो लगा दात नहीं है बता दो आप से लिए चार दात है भाई चार दात है तो अर्षद भाई क्या डिमांड रखी है इसकी पेती सदार में देतेंगे इंशाइलला इसमें नेगोशेट करोगा कर लेंगे इंशाइलला इसलाइडली हो जाएगा जालो पढ़ी आए पेला बखरा हो गया माशाळा बहुत बढ़ी अलुक्त अन्गर इस बगरा जो है यह भी बहुत हसीन चीज है क्योंकि इसके बहुत खुक्षरा है गला पठ्टी है बहुत नाया थे कुन सा मालवा कोटा यह भी वहीं से मंगवा है यह कोटा ही है ठीक है हाइट कितनी होगी है इसकी हाइट है 37 38 38 की हाइट है और वजन कितना आएगा भाई वजन इसका सम्तिंग आना चाहिए पेस अच्छा सकता अब अभी तोला नहीं है इंशाला जाद ही विटे हैं उन बखरों भारी दिख रहा है तोला सा ओके और दात कितने लगा लिए दात इसने चार दात है इसके इसके लगता है आपको अभी यह बगरा पल सकता है गया जी बिल्कुल पल सकता भई और बहुत माशाला सेल फीडिंग पर बहुत अच्छा खाने वाला जनवर है इसका प्राइस बताना चाहोगे कितने का है भाई इसका प्राइस में बता दूं आपको यह 40,000 रुपे में ते देंगे इंशाला हुआ कि नेगोशेट भी कर लोगे डिमांड जो है अस्के अंदर गुंजाई शाप करोगे कर ले परसनल भाई इत का टाइम इस टाइम तो बता देना चाहिए वो टाइम बच जाता है लोगोगों कर चीज बतादे तो पसंद आती है तो फिर पंटक्ट भी करते है तो वागी है बहुत अच्छा लागा मुझे इसके बाद एक ही है बगरा भी बहुत बड़ी आया है इसके दाते सर ये बी चार दात पर यह दो दाते है दो दाते हैं और जो बखरे का इस ने अब दो दात करें वाली चीज एक साल तक आराम से इसको कोई रखे फिर मजा आया जागा और वो साइट पर जो बिल्कुल अलगी यह बच्छे का यहां से जिसा दिख रहा है और यह साइट से बिल्कुल अलगी है बच्चा अभी पालने लाएक चीज है भई अभी क्योंकि दो दात उसने करें हैं ठीक है प्राइस बताओ कितने का ही है भाई यह इन्शालला अपन इसके प्राइस इसा है यह अपन कर देंगे इंशालला पे 30,000 रुपे और इसमें न अच्छा है भाई और यह इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अपने पास छोटे भी जानवर भी है तो उनको भी देखते हूँ चलते हैं इस एक यह बर्बरी के अंदर दिख रहा है या मालवा यह मालवा यह फुल्क तर्गुला भी यह माशाला है इसके यह दो दात हो गय है अभी और वजन कितना रहा है इसमें वजन इसका संतिंग आ रहा होगा शायदा भाई 35-40 किलो तो होग नहीं चाहिए 35-40 किलो के बीश में वजन है ठीक है और कितने का है भाई यह बाई यह इंशालला पन 18,000 रुपे में देगे 18,000 रुपे ठीके नेगो शर्ट तो इसक के साथ एक और जानवर है वो जोड़ बता देता हूं आपको गुजरी के साथ जोड़ है जी ठीके बताएं यह बाई यह भी माशालला बोद अच्छा बच्चा है देखने में अधन्त लग रहा है जी जी अधनी की अभी नहीं की अभी कितना टाइम लेगा भी दात करने मे यह पंदरा बीस दिन में हो सकता है यह एक महीने के अंदर दाद पूर मतलब यह कुर्बानी लायक हो जाएगा नहीं तो पाल भी सकते हो आप इसको हित्रे का है भाई यह जोड़ दिये दोनों बकरे इंशालला आपन अड़तीस हजार रुपे में दे देंगे में एक बकर और दिखा दे तो आपको इसी के साथ का बग्रा है सीगे यह कोटा है तो आपको साथ ही सेल करेंगे इंशालला ठीक है क्या डिमांडे दोनों की अरतिस अजार रुपे इंशालला और नेगोशियर कर दो कोटा की यह दो दात है और पेतिस चालिस किलो वेड़ है दो जात पर है और दोनों बखरों की कुर्मानी इंशालला हो जाएगी एंशालला ठीके 38 में नेगोशियर करेंगे आप जी इंशालला कर लेंगे बहुत बिल्कुल ठीके और भी बखरे बचे हैं जी एक बड़ा जानवर वो पोटा बचा रचा एक बचा है सबसे बड़ा बखरा तो मुझे भारी यही लग रहा है आपके बगरों के अंदर फूड गया था कावर करना जी जी कोटा है यह बाइक कोटा पर अनदर क्या डीटैल तो इसकी पिष दकरे चार दात करें हैं ऑर इसकी बी 36-36 heimझ माशालला कितने टाइं इसका प्राइज बताना चाहोगा कितने का है इसका प्राइज नहीं जो दिया वह भी वैलिट रिजन है कि आपका सूदा चलगा है कोई दिक्कत नहीं जी जी ठीक है भाई अभी सारे जानवार हो गाए अब इंशाल्ला जो लोग इंट्रेस्टेट होंगे तो आप तो ज़रूर कॉंटेक्ट करेंगे ठीक इंशाल्ला अल्लाफिस अल्लाफिस वालेकूं अल्लाफिस